Hello everyone, welcome back to my channel. मैं शोभा। आज मैं बनाऊंगी गिट्स की gulab jamun. हम गिट्स का पैकेट बाहर से ख़रीद के लिए आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम परफेक्ट gulab jamun नहीं बना पाते हैं। तो आज मैं आपके साथ कुछ ऐसा इंस्ट्रक्शन शेयर करूंगी जिससे फॉलो करके आप परफेक्ट gulab jamun बना सकते हैं, बिल्कुल मार्केट के जैसा। तो बने रहिएगा हमारे वीडियो के एंड तक। चलिए आइए देखते हैं।
ये हमने ले लिया है गिट्स का पैकेट। ये 500 ग्राम का है, आप इससे कम वज़न का भी ले सकते हैं। मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है, मिल जाता है। तो अब इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद इसका पैकेट निकाल लेते हैं, इसमें जो पैकेट है। अब इसे भी यहाँ से कट कर लेंगे। उसके बाद एक बर्तन में इसका पाउडर निकाल लेंगे। जितना भी हमें बनाना है, मैं पूरा नहीं बना रही हूँ, मैं आधा ही बना रही हूँ, क्योंकि इतना सारा मेरे घर में कोई खाने वाला नहीं है, तो मैं आधा ही बनाऊँगी। आधा मैंने रख दिया है। अब इसे थोड़ी थोड़ी दूध लेकर इसे एक डोसा तैयार करेंगे, मतलब आटा लगा लेंगे, इसका गूंद लेंगे आटा को। आप पानी में भी गूंद सकते हैं।
इस तरह से गूंदते जाएंगे इसे। अब ये इतना गीला गीला लग रहा है जैसे बहुत ज़्यादा गीला हो गया है ये। थोड़ा सा ही दूध लिया उसके बावजूद भी ऐसा लग रहा है जैसे बहुत गीला हो गया है। तो ये ऐसे ही स्टार्टिंग में लगता है और चिपकता भी बहुत ज़्यादा हाथ में है, लेकिन जैसे जैसे इसे नीट करते जाएंगे ये बिल्कुल स्मूथ सा डो तैयार हो जाएगा, बिल्कुल नरम मुलायम एकदम। तो अभी इसी तरह से रख देंगे, इसे कवर करके रख देंगे। अभी यहाँ थोड़ी देर इसे कवर करके रखते हैं जब तक देखते हैं हम आगे का प्रोसेस। अभी हम चाशनी बना लेते हैं। तो उसके लिए एक कढ़ाई मैंने लिया है, आप कोई भी बर्तन में लें, लेकिन बड़ा ही होना चाहिए, क्योंकि चाशनी जब बनेगी तो gulab jamun अच्छे से डीप होना चाहिए, इसीलिए बर्तन बड़ा ही लें। तो अभी मैंने इसमें 500 ग्राम चीनी लिया है और 500 ml पानी लिया है। जैसा कि हम कोई और रेसिपी बनाते हैं तो बोलते हैं कि मीठा एडजस्ट कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे मीठा एडजस्ट नहीं कर सकते। जितना मैंने क्वांटिटी बनाया बना बताया है उतना तो डालना ही पड़ेगा। अभी शक्कर घुलने का वेट करते हैं। शक्कर घुलने के बाद हम थोड़ी सी चाशनी अलग रख लेंगे। मैं बाद में बताऊंगी कि ऐसा मैंने क्यों किया है, इसका यूज़ मैं बाद में बताती हूँ। अब इस चाशनी को थोड़ा और पकाते हैं और बीच बीच में देखते जाएंगे कि ये चाशनी तैयार हुआ या नहीं। तार देखते जाएंगे, जब तार बनने लगेगी तो ये चाशनी तैयार हो जाएगा। तो अभी तो नहीं बन रहा है, इससे थोड़ा और पकाएंगे, उसके बाद फिर चेक करेंगे तार बना या नहीं। तो ये देखिए अब तार बनने लग गया है, आप देख सकते हैं तार दिख रहा होगा। उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। उसके बाद थोड़ी सी डालेंगे इलायची पाउडर, उसके बाद ढक के और हम साइड करेंगे। और जो मैंने फिर निकाला था थोड़ी सी चाशनी, उसमें थोड़ा पानी डालकर और पतला कर लेंगे और फिर इसे गर्म कर लेंगे। उसके बाद फिर इसे साइड में कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे आटा का क्या हाल है।
gulab jamun बनाते समय जो प्रॉब्लम आती है वो सिर्फ बीच से हार्ड हो जाता है, चाशनी एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। ये प्रॉब्लम मैंने भी फेस किया है और एक बार नहीं बल्कि कई बार फेस किया है।
मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट किया, जैसे कि छोटे छोटे टिप थे, उसका ध्यान रखा कि क्या करें कि हमें परफेक्ट gulab jamun बन के मिले। तो सबसे पहले मैंने आटा को अच्छे से नीट किया,
जितना ज़्यादा हो पाए उतना मैंने किया। और फिर बिल्कुल नरम आटा तैयार किया, जैसे रोटी के आटे होते हैं, बिल्कुल नरम। आटा यहाँ पे अगर हार्ड रखते हैं तो वो जो बीच में हार्ड रह जाती है gulab jamun में, वो प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ेगा। तो हमें आटा लगाते समय भी थोड़ा ध्यान रखना है। दूसरी बात ये कि चाशनी बनाते समय ध्यान रखना है, क्योंकि चाशनी हमें एक तार की भी चाशनी चाहिए और थोड़ी पतली चाशनी है वो भी चाहिए। तो पतली चाशनी जो है उसे उसमें पहले डालेंगे, उसके बाद जो एक तार की चाशनी बनाए हैं उसमें डालेंगे। पतला चाशनी क्या है कि जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है gulab jamun में अंदर तक बिल्कुल, तो ये इससे भी गांठें नहीं पड़ेंगे, बीच में जो हार्ड रह जाते हैं वो नहीं होगा। और गाढ़ा चाशनी जब हम डालते हैं उसमें डायरेक्ट डाल देते हैं तो वो क्या है कि गाढ़ा होने के कारण उतना अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, तो यहाँ पे फिर रिजल्ट वही हार्ड जो हो जाता है बीच में वो भी मिल सकता है। तीसरी बात ये कि जैसे हम फ्राई करते हैं उस टाइम भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि फ्राई करके एकदम से निकालें और एकदम से चाशनी में नहीं डालना है, तुरंत हम चाशनी में डाल दें तो वो चीज़ भी हमें वो गलती नहीं करना है, क्योंकि लास्ट में मैंने भी ये गलती की है तो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं मिला। थोड़ी देर के लिए वेट करना है, जैसे कि पंद्रह बीस सेकंड के लिए हम थोड़ा रखेंगे उसे बाहर, उसके बाद हम चाशनी में डालेंगे, मतलब पतली वाली चाशनी जो बनाए हैं उसमें। ये गाढ़ा और पतली वाली चाशनी दो प्रोसेस करना ये भी ज़रूरी है। ये अगर ये नहीं करते हैं तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है, जैसे बीच में गांठें पड़ सकता है। और हाँ, एक बात और कि जैसे gulab jamun के बीच में जो स्टफिंग करते हैं, जैसे किशमिश या खोया कुछ भी स्टफिंग करते हैं, तो है तो ये पूरी तरह से ऑप्शनल, लेकिन अगर आप ये टिप अप्लाई करते हैं, जैसे स्टफिंग कुछ करते हैं तो बीच में जो गांठें पड़ती है वो नहीं होगा, तो ये टिप भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो छोटे-छोटे ऐसा ऐसा टिप्स है जो अगर अप्लाई करेंगे तो हमें रिजल्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है और हंड्रेड परसेंट बाज़ार जैसा, मार्केट जैसा हम gulab jamun बना पाएंगे।
देखिए आटा बिल्कुल फूल चुका है। फूलने के बाद ये थोड़ा ड्राई हो गया है, थोड़ा क्या बल्कि काफ़ी ड्राई हो गया है, ये देख सकते हैं। पहले कितना गीला था और अब ये इस तरह से ड्राई हो गया है। तो इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के और इसे गूंध लेंगे अच्छे से। ये, ये अभी तो चिपकेगा, लेकिन बाद में ये बिल्कुल स्मूथ सा डो तैयार हो जाएगा। तो, तो इसे बिल्कुल स्मूथ सा डो तैयार करना है। इस तरह से नीट करते जाएंगे इसे, तो ये चिपकना भी बंद हो जाएगा। अभी स्टार्टिंग में थोड़ा चिपकते रहता है, पहले तो चिपकता है थोड़ा, लेकिन जैसे जैसे इसे नीट करते जाएंगे वो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। और आटा हमें बिल्कुल एकदम नरम आटा तैयार करना है, क्योंकि थोड़ा सा भी आटा अगर टाइट रहा तो हमारा gulab jamun में जो बीच में गांठें पड़ती है वो हो जाएगा, गांठें पड़ जाएंगी और बीच में थोड़ा हार्ड रहता है तो फिर चाशनी भी एब्जॉर्ब नहीं करता है उसमें। ये देखिए अब ये चिपकना भी बंद हो गया है और ये बिल्कुल स्मूथ रोटी के आटा के जैसा मैंने एक डो तैयार कर लिया है। तो अभी इसे साइड में रखते हैं। और ये मैंने थोड़ा सा मावा लिया है, जिसे भी नीट कर लिया है, बिल्कुल गांठें वगैरह थोड़ा बहुत रहता है वो ख़त्म हो गया है सब इसमें से।
तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो मावा मिला सकते हैं या नहीं भी, लेकिन अगर ये ट्रिक आप अपनाते हैं तो बीच बीच में जो थोड़ा सा हार्ड रह जाता है वो चीज़ नहीं होगा। थोड़ा सा इस तरह से इसे खो, मावा जो है उसे स्टफिंग कर लेंगे इस तरह से और आराम से इस तरह से पैक कर लेंगे इसे।
आप इसमें एक दो किशमिश भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि अगर मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो मैंने फीकी मावा लिया है, आप मीठा मावा भी ले सकते हैं। तो हम लोग कम मीठा खाते हैं तो मैंने फीका लिया है। अब तेल मैंने गरम कर लिया है, तेल अच्छे से मेरा गर्म हो चुका है। तो तेल अगर ज़्यादा गर्म हो जाए तो फ्लेम को ऑफ़ कर लें, नहीं तो गर्म अच्छे से हो रहा है तो उसके बाद फ्लेम को लो कर लें। उसके बाद थोड़ी देर वेट करेंगे लगभग एक मिनट के लिए, क्योंकि अगर गर्म तेल में डालेंगे तो ऊपर से बिल्कुल हमारा gulab jamun है जो जल जाएगा और ऐसा लगेगा जैसे फ्राई हो चुका है, पर बट वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो फ्लेम बिल्कुल लो करके थोड़ी देर वेट करेंगे, उसके बाद ही gulab jamun डालेंगे इसमें और लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा और ऐसा लगेगा जैसे हो चुका है ये, फ्राई हो चुका और फ्राई नहीं होगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। ये हमारा gulab jamun लगभग फ्राई हो चुका है। अब निकाल लेंगे, बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद लगभग 15 से 20 सेकंड के लिए इसे चाशनी में नहीं डालेंगे, थोड़ा देर वेट करेंगे, उसके बाद चाशनी में डालेंगे। फिर इसी तरह से सारा प्रोसेस करेंगे, फ्राई करेंगे सारा gulab jamun.
ये चाशनी जो मैंने निकाला था उसका इस्तेमाल यहाँ पे कर रही हूँ। एक ट्रिक अगर अपनाते हैं तो ये भी यहाँ पे जो गांठें पड़ जाती है बीच में gulab jamun में वो नहीं रहेगा। पतला चाशनी एब्जॉर्ब कर लेता है gulab jamun में अच्छे से, और जो एक तार की चाशनी बनाया है उतना अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, इसलिए पतला चाशनी में डालना ज़रूरी है। उसके बाद जो एक तार की चाशनी बनाया है उसमें डालेंगे इस तरह से। उसके बाद पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे और फिर ये हमारा gulab jamun बन के तैयार हो चुका है। खिला खिला gulab jamun बन गया है बिल्कुल। तो ये देखिए कितना नरम, बिल्कुल अंदर से बिल्कुल गांठें नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं। तो आप ट्राई कीजिए घर में, बहुत अच्छा बनेगा, ये ट्रिक अपनाइए।